तो दोस्तों गूड मॉरिंग देखें प्रोजेक्ट मैनेजर का रिकॉर्मेंट जो आया हुआ था ठीके उसका फिर से डेट बढ़ा दिया गया है अब इसका स्टार्टिंग डेट पांच मही को होगा और लास्ट डेट नौ मही को होगा लास्ट डेट रेजिटेशन का नौ म एक सब्सक्राइब बिहार में जौब मिलेगा आपको एच लिमिट है 21 से 37 एर चालीस एर और नंबर और पोस्ट की बात करें तो नतर पोस्ट है ठीके बैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो पोस्ट का नाम प्रोजेक्ट मैनेजर है के टेग्री वाइज बात करें जर्नल का 28 12 AWS का 7 ओवी का 8 ओवी सी फिमेल का 2 एवी सी का 12 सी का 11 सी का 11 सी का एक है ठीक है एजुकेशनल कौलिफिकेशन की बात करें तो कंडिए ठीपिंग यानि किसी भी डिकर्ट है यानि भी या बीवगरा जो भी कुछ भी प्यक्ति आप इस फॉन को डाल सकते है ठीक है पाइस मही पाँस मेंको प्राइं हुगा ओएं बात करें तो रिड़ेक्टलिक्ष्ट होगी निली के बात करें तो नोगी टिसेंट करके देख लेते हैं देखिए दस्तों आगे हैं देखिए विग्यापन संख्या जो 02220 थी इसमें आनलाइन आवेदन संब्वेंदी प्रक्रिया पूरो से निर्धारिती थी ठीक है तो राजिस्टेशन पंजीकराण किती थी है 172220 से 23220 तक थी पाले ठीक है आप इस तारित कर दीगे हैं पांच पांच दो अरबीस से लेकर नव पांच दो अरबीस तक आप इसको कर सकते हैं परिचा सुल्क भुकतान करने की तिती थी ठीक शात तिन दो अरबीस तक लेकिन अब बढ़ा कर कर दी गई है उसके अगली तिती पुरवान को 11 बज़े के बाद यानि आप जिस दिन करके करने का लिंक उपलब्द होगा ठीक है और जिस दिती को भुकतान करेंगे उसके अगले दिन 11 बज़े के बाद आपको अपलिकेशन फर्म भरने के लिए मिलेगा ठीक है इस तरह आपको फर्म भर में पूरे तीन दिन लगेंगे अबर्थी दिनांग 15-5-20 तक साइट पर चले जाईए और वहां पर आपको सारी जनकारी मिल जाएगे अधिक जनकारी के लिए बीपी एससी के साइट पर चले जाईए और जनकारी अच्छी लगे तो अनलाइन फर्म को सब्सक्राइब कीजिए हम इसी तरह आपको पलपल की अपडेट देते रहेंगे थ थांक्यू